गेड मॉर्णिंग बड़ी गेड मॉर्णिंग ओई बिच्छा क्या कर रहे हैं ओहो यह तो पालक खाय जाय रही है मॉर्णिंग मैं आ रहे हैं चुड़ियों को खाना देनी के लिए अधी खाली के लिए क्या हुआ बड़ी क्या हुआ कर खाली तो नहीं लिए क्या है, क्या है, तो है उत्या है यह तो है अगला है औब अजिए विए खाले है मैंने प्रेज़ पाइस मेरे गर्ड मेरे जोस के गर्ड में भी खाए हुआ अच्छा लगा ठीक यह खा के बताओ कैसा लगा अर्याभी ज़रू ज़र लगा इस कुल्ड में अच्छा लगा इसको कैसा लगा अच्छा लगा इसको क्या खाया इसकोल में कुकीज कुकीज और कितने फ्रेंड्स आया थे तुम्हारे चार वल्ली फॉर वही आया हां अपुर्वा नहीं आया अपुर्वा नहीं आया हां हां और टेफिन फिनिस हुआ बाकी है दिखाओ तो आज मेरी रसोई में बनने जा रहा है चिकन तो चलिए बनाते है चिकन और बनेगा चावल और रोटी भी खाना है हां ओके तो बनाते हैं अभी चिकन आप दिखाते हैं आपको क्या कैसे चिकन बनाते हैं चलिए तेल डाल के जरम कर लिए हैं अज जाएगा इसमें यह अध्रा खरलाइसन मिर्चा का पेस्ट पेस्ट नहीं है यह दरदरा सामने कूट के लिया है मिक्सी में और यह तड़का में जाएगा दाल चिनी थोड़ा सा दो हरी लाइशी दो बड़ी लाइशी चान लॉंग है दो इसे थोड़ी देर भूने देंगे हल्का सा भूना यहाँ से जढ़ डाल देंगे हम कटाहर पयाष नियक्ट की वा देखो जरा पसीना little private चाटने में किस परसीन आता है in proper रोने के बज़र ऑश को पसीना आ रहाए मुलने के बाद अभी इंडाल देंगे ये कटा हुआ प्यास और चंदे में कड़ाई अद्रस थोड़ा सब भून चुका है अब इसमें आड कर देंगा हम ये कटा हुआ प्यास कर देंगे तेल अभी कम लग रहा है लेकिन प्यास खुड़ा सा दूने दा तो तेल करने लगे गए अलग से आज के पहले बून लेते हैं तो यहां पे डालेंगे हम कुछ पीसे हुवे मसाले जीरा और काली मेर्च इसमें धन्या है लेसन है इसमें हमने थवह पीस्थ्ली के ले लिया है तेहे Idok देंगे हम इसमें इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है तो हम इसमें डाल देंगे और इसमें डालेंगे भी सुखे बहुर मसाले तो सुखे मसाला में हम डालेंगे यहां पर चिकन मसाला इस चिकन मसाला है यह डाल देंगे हम इसमें कि ति दा लेंगे आप हम थोड़ा पानी कर देंगे अच्छी तरह से मसालों को हुण लेंगे हम और साथी डालेंगे यहाँ पे हम कश्मेरी लाल मिर्स कलर के लिए तो इसी भी डालके हम थोड़ा सा पानी डालके अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि इसके बाद आल देंगे हम यहाँ पे चिकन और साथ में दोनों को हम अच्छे से बूनते भी रहेंगे मसाले भून भी जाएंगे और यह पक भी जाएंगे चीचन तो अच्रे से हम दोनों को मिक्स कर देंगे फटा-फट से कि दर्कुल इस तरह से में इसे मिक्स कर लेना है माख़ालों के साथ अधिसे धिरे-धिरे हम हलका-फाणी डाल डालके इसे हम भूंते जाएंगे और साथी यहाँ पे हम डाल देंगे नमक को ताकि प्याज को गल्ले में और हिल्प में जाए यहाँ पर टेस्ट के अकोर्डिंग नमक ले लिया है उसे भी यहाँ पे हम डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे थोड़ा थोड़ा पाणी डालके हम इसे चलाते जाएंगे और दूसरी साइड में यहाँ पर रोटी भी बना रही हूं जड़ी से यह भी बन जाएगा मेरा चावल मैंने बना रखा है पहले से ही यहाँ पर मैं रोटी फ़र जड़ी से बना दूंगी यह देखोगा आइस पसी ना वाप्रेक गर्मी में अग्दम हलत खरा हो गी है तो फिर भी खाना तो बनाना पड़े बना रही हो गी और यह मेरा बन रहे चिकन और हूटी और चावल मैंने बना के रख दिया है पहले से तो फटा-पट से रोटी ज्यादा नहीं बनाना है औ लोटी और चिकन तब जाते हैं लोटी और आपको मेरे रेशिपी कैसी लेगी प्लीज कोमेंट बाक्स में जिरूर बताईएगा रेशिपी पसंद है तो प्लीज लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सस्क्राइब कीजिएगा ताकि मैं और अच अच्छे रेशिपी लेके सब्सक्राइब कर दिया है अब जाते हैं सुने के लिए खाना पिना हो चुका है और अब जा रहें सोने के लिए अभी सारा काम दंदा हो अब जारे हम लोग सोने के लिए तो चलो फिर गड़नाइट बोल दो सब्सक्राइब करो चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो रहें और शेर भी कर दो शेर भी कर दो पसंद आये तो वीडियो पसंद आये तो गड़नाइट